Mother's Day एक ऐसा celebration होता है जिस दिन हम अपनी family में अपनी मदर को honor देते हैं ये दिन celebrate होता है अलग-अलग दिन पूरे world में पर most commonly ये March या May के महीने में मनाया जाता है कुछ countries में अपनी ही history है कि वहाँ पे Mother's Day क्यों मनाते हैं पर अगर modern American Virgin की बात करें तो ये initiative एना जाविस ने लिया था 20th century में United States में तो पहला international Mother's Day मनाया गया West Virginia and Druze Methodist Episcopal Church में पर ये American Virgin को लोगों ने बहुत criticize करा क्योंकि ये दिन बहुत commercialized हो गया था जाविस ने खुद बोला कि उन्हें बहुत regret है क्योंकि वो नहीं चाती थी कि इस तरीके से Mother's Day मनाया जाए क्योंकि फिर और countries ने देखा कि इस दिन को United States ने start करा है पर कुछ companies अपने फाइदे के लिए Mother's Day मनाने लगे फिर और countries ने अपने different meaning और different dates पर इस दिन को मनाना शुरू करा Christianity के कुछ tradition के हिसाब से Mother's Day को associate करा जाता है वो जिन Mary के साथ कुछ Eastern Catholic और Eastern Orthodox Churches में तो special prayers भी की जाती है इनके लिए Islam में कोई concept नहीं है Mother's Day का बस कुरान में ये सिखाया जाता है कि बच्ची अपनी मा को हमेशा जादा इज़्जद दे Hindu tradition में Mother's Day को माता तीर्था अनूशी कहा जाता है और celebrate होता है मेली नेपाल में जहां Mother's को special खाना खिलाया जाता है जिस दिन नया चान निकलता है बिसाग के महिने में उस दिन यहाँ पे Mother's Day मनाया जाता है Australia में Mother's Day मनाते हैं May के Second Sunday को और ये पहली बार मनाया गया था 1910 में पूटान में ये दिन मनाया जाता है एर्थ में को प्राजील में में के Second Sunday को और क्यानिडा में भी Same Day मनाया जाता है चाइना में सबसे जादा पॉपुलर है Mother's Day और इस दिन चाइना में सबसे जादा फ्लावर्स भी पिकते हैं 1997 में Mother's Day मनाया जाता था गरीब माउं के लिए जो लोग उनकी मदद कर पाएं पिछले ही साल चाइना में Communist Party मेंबर ली हांचु ने इस दिन को मेग मु के नाम कर दिया जो की मदर है मेग जी की इजिप्ट में Mother's Day 21st मार्च को मनाया जाता है फिनलैंड में में के सेकिंड संडे को और जोजा में 3rd मार्च को अब बात करते हैं इंडिया की तो इंडिया में ये दिन इस साल 8 में को मनाया जाएगा और इंडिया में ये religious event नहीं माना जाता है और mostly ये पाया गया है कि ये दिन सिरफ urban cities में ही मनाया जाता है तो आज का दिन हम चाही तो मना भी सकते हैं और चाही तो ना भी मनाएं पर अगर आप मनाना चाते हैं तो आप अपनी मदर्स को breakfast बना के दे सकते हैं उनको उनके favorite flowers दे सकते हैं उनको एक दुनकी छुटी दे स करते हैं कोई surprise party या उनके साथ बाहर घूमने भी जा सकते हैं और अगर ये भी जादा लगे तो उनको बहुत सारा प्यार और इज़त दे सकते हैं क्योंकि हर माई ये deserve करती है उनके लिए social media पे post आलने से अच्छा है उनको special feel करवाएं और उनके साथ वक्त बिताएं सो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चानल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में ठड़ा